अब हम vectors की प्रोडक्ट्स को देखने वाले हैं कि हमने ये देख लिया कि vectors के ऐड कैसे किया जाता है, हमने ये भी देख लिया कि vectors को हम किस तरीके से फर्दर स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं। हमने vectors की और भी किस्में देख ली। अब जिस चीज़ के तरफ हम चलने वाले हैं that is called dot products of vector. तो dot products क्या होती हैं इसके बारे में हम पढ़ेंगे और हम vectors को समझेंगे कि vectors किस तरीके से चलते हैं। ओके, सो मेरे पास दो vectors हैं यहाँ पे, मैं इन दोनों vectors को यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। वेक्टर वन जो है मेरे पास, जिसको हम ए वेक्टर बोलते हैं, that is equal to two and four, ठीक है। और जो मेरे पास बी वेक्टर है that is equal to three and seven. अब इनकी dot product क्या होती है और उसको किस तरीके से लिखा जाता है, dot product के बारे में हम बात करते हैं। दो किस्म की प्रोडक्ट्स होती हैं, एक होती है dot product, एक होती है क्रॉस प्रोडक्ट्स। तो dot product क्या होती है, बेसिकली आप क्या करते हैं, A vector dot B vector, इसका इक्वल होता है टू एंड फोर, यानी कि A vector dot B vector, three and seven. अब इनको जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो जैसे हमने ऐड किया था ना, सेम वही चीज़ है और हम उसकी बेस पे फिर इसको लिखते जाते हैं। से फॉर एग्जांपल दो और तीन, इन दोनों को किया मल्टीप्लाई, दो ज़रब तीन ये आ गया हमारे पास, प्लस लिख के फिर चार ज़रब सात, फोर मल्टीप्लाइड बाय सेवन। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम इसको रिजॉल्व करते हैं, छः जमा सात चार बार अट्ठाईस, छः जमा अट्ठाईस, ये हमारे पास आ जाता है जनाबे वाला चौंतीस, ऐसे ही है, ठीक है। अब यहां पे अगर आप गौर करें तो चौंतीस जो है हमारे पास, this is a number, a scalar quantity या नंबर। इसका मतलब ये हुआ कि जब हम dot product लेते हैं किसी vectors की दूसरे वेक्टर के साथ, this will give you a number, ठीक है। ये पहली चीज। ये तो हो गया जनाब आपका basic understanding about dot product. ये हमने की है टू क्वांटिटीज, यानी कि टू डायमेंशनल स्पेस के अंदर, और मैथमेटिकली आप थ्री डायमेंशनल भी कर सकते हैं और विजुअली भी कर सकते हैं, लेकिन दिमाग हमारा काम नहीं करता विजुअल में अगर हम तीन डायमेंशन से आगे जाते हैं, लेकिन मैथमेटिकली हम कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल हमारे पास दो vectors हैं, A is equal to five six seven, ये तीन डायमेंशनल वेक्टर है, और B is equal to, B vector is equal to six seven and eight, ठीक है। इन दोनों की dot product क्या होगी, अगर हम इसकी dot product लेते हैं इनकी, तो मैं सिंपली यहीं पे लिखता जाऊंगा पाँच ज़रब छः प्लस छः ज़रब सात plus seven multiplied by eight is equal to six five ज़ा थर्टी, गोरा हो गया थर्टी, इंडियन बनू thirty, six five ज़ा thirty, and then you will write seven six are forty two plus seven eight ज़ा अठ सत्ता छप्पन, अठू सत्ता छप्पन, पंजाबी जिंदाबाद। अगर मैं इसको जमा करूं बहत्तर और छः अठहत्तर और एक सौ अट्ठाईस, तो ये हमारे पास गालिबन एक सौ अट्ठाईस देता है, यू कैन चेक इट। तो ये भी हमारे पास स्केलर वेक्टर आ गया। इसको कहते हैं dot product. Simply dot product क्या होती है? Product of two vectors which gives you a scalar quantity. Okay, scalar quantity या एक नंबर। इसका मतलब ये हुआ कि आप vectors को नंबर्स के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं हैविंग अ dot product. ये आपको क्या करेगी? नंबर देगी सिंपली। और अगर इसको आप मैथमेटिकली लिखना चाहें तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, A vector is equal to A one, A two, A three और B vector is equal to B one, B two and B three. अगर मैं इसको आपको इक्वेशन बना के दिखाऊं तो आप linear algebra के अंदर इसकी इक्वेशन भी बना सकते हैं कि when you have a dot product of A vector B that is equal to A multiplied by B one plus A two multiplied by B two plus A three multiplied by B three. Simple, ये आपको देगा at the end a scalar quantity या नंबर। ये होती है dot product. Dot product की आपको समझ आ गई, जब दो vectors आप dot product के थ्रू रिजॉल्व करते हैं तो आपके पास एक स्केलर क्वांटिटी आती है। होपफुली ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट मूव करते हैं क्रॉस प्रोडक्ट की तरफ।